Hello guys and welcome to my channel Digital Design School and welcome to my another video तो पहली वीडियो में हमने आप से डिसकस किया था कि ADCP अकाउंट कैसे बनाना है, PayPal पे कैसे अकाउंट बनाना है ADCP प्रोड़क्ट आपको कैसे अप्लोड करने है या वेरिफिकेशन कैसे करने है ADCP की ताकि जो आपकी शौप हो ओपन सकें और आप अपने डिजिटल डिजाइन को उस पे सेल कर सकें तो हमने आपको ये भी बताया था कि जनरली आप कोई भी डिजिटल डिजाइन उस पे सेल कर सकते हैं बट मैं जो है SVG फाइल्स उस पे बेचता हूँ SVG फाइल्स मैं सेल करता हूँ अपने ATSI अकाउंट पर मल्टिपल प्लाटफॉर्म्स पर तो वही आज मैं आप से डिसकस करने हैं कि आप SVG फाइल्स को आप आपको बनाना कैसे है ATSI पर डालने के लिए उन्हें अप्लोड करने के लिए सेल करने के लिए तो सबसे पहले गाईज उसके लिए आपको चाहिए सॉफ्ट्वेर अगर आप Adobe Illustrator यूज़ करते हैं वैलन गूड आप उसके अंदर आप यह सारा डिजाइन कर सकते हैं और अगर आपको फ्री सॉफ्ट्वेर चाहिए आपको पास Adobe Illustrator नहीं है तो there is a software called Inkscape.com आप उसको easily फ्री में इंस्टॉल करके अपने सिस्टम में उससे easily SVG फाइल्स बना सकते हैं तो guys मैंने जो Inkscape का जो डाउनलोड करने का लिंक है अपने वीडियो की description में डाला हुआ है आप महां से उसको डाउनलोड कर सकते हैं फिर आप Google पर लिख सकते हैं Inkscape और सीधा आप यहाँ पर क्लिक करेंगे उसके बाद डाउनलोड में जाएंगे Current Virgin पर जाएंगे Windows पर जाएंगे 64-bit पर जाएंगे EXC पर क्लिक करेंगे और आपका जो setup है Inkscape का वो डाउनलोड होजाएगा और अगर आप Mac उसर हैं तो आपको Mac पर क्लिक करना है फिर आपको Windows पर क्लिक नहीं करना है तो यहाँ पर हमारा Guys जो Inkscape है वो डाउनलोड हो गया है डाउनलोड हो रहा है भी हुआ नहीं है तो एक चीज अबर हम डिसकस कर लेते हैं कि जो आप SVG फाइल्स बनाएंगे अब यह हम एट से पर जाते हैं जैसे हैलोवीन आ रहा है तो हैलोवीन के SVG से अभी काफी से लोगी तो हैलोवीन SVG मैंने यहाँ पर लिखा और मैं यहाँ पर देख रहा हूं कि काफी सारे जो डिजाइन्स हैं लोगों ने डाले हुए हैं अल्रेडी हैलोवीन के तो मैं जैसे यहाँ पर क्लिक करता हूँ आप देख रहे होंगे इसमें कैलिग्राफी काफी सारी है यह आप देख सकते हैं बहुत सारी कैलिग्राफी करी हुई है जैसे इन्होंने एक pumpkin का design बना है उसके अंदर लिखती है focus focus तो guys अगर आप caligraphy में अच्छे नहीं है तो आप यह कैसे करेंगे तो इसमें आपको कुछ भी परेशान होने के जरुवत नहीं है हमारे पास कुछ free commercial fonts होते हैं internet पर available जो की बिल्कुल free है मैं आपको यह website बताँगा जहां से आप easily download कर सकते हैं आप सारे fonts को use नहीं कर सकते svg's में अगर आप कोई भी font use करेंगे svg बनाने के लिए अगर आपको commercially sale करते हैं तो आपके ऊपर copyright strike का सकती है इस चीज़ को लेके क्योंकि एट से इसमें बहुत ज़्यादा particular है तो आपको क्या करना है सिर्फ और सिर्फ जो commercial free fonts हैं वो download करने हैं internet से अपनी svg files को बनाने के लिए तो generally जो मैं website use करता हूँ वो है font space और मैं यहाँ पर open करने के बाद website commercial इस पर click किया तो आप देखेंगे कि यहाँ पर सारे जितने commercial free fonts हैं वो आपको visible हो जाएंगे तो उसके according आप यहाँ से commercial free fonts download कर सकते हैं जैसे मैं 2-3 font for example download कर लेता हूँ set sunny spells, lofty goals, manga way and party confetti तो अब हम क्या करेंगे guys हम अपना inks scripture download हुआ है उसको install कर लेते हैं मैंने already install किया वह इसलिए होगा नहीं आप direct install कर सकते हैं उसको system में तो guys इस वीडियो में हम आपको यही बताना चाते थे कि आपकी commercial font आप कहां से download कर सकते हैं कि कितने भी आप fonts जहां से जो commercial free सारे download कर सकते हैं कि escape आप free में तो आज की वीडियो के लिए इतना है गाइस और अगर आपको कोई भी question होता है कोई भी query है कोई भी doubt है तो मैंने description में अपना instagram handle भी दिया हुआ है आप वहाँ पर जाके मुझे follow कर सकते हैं और आप महाँ पर मेरे को अपना आपकी पूरी help करूंगा और नेक्स वीडियो के अपडेट के लिए गाइस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें बैल आइकन ज़रूर तबाएं और वीडियो को लाइक कमेंट और शेयर ज़रूर करें थैंक्यू गाइस थैंक्यू सो मच